Hello guys, welcome to our channel flame beast. Guys, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग आप लोग की जो domain को, मतलब ProHosty domain को कैसे आप लोग आप लोग की blogger के साथ कनेक्ट कर सकते हो। गाइस, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को देने वाला हूँ, तो वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करो, आप लोग को सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मिल जाएगी। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करी है तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर देना, क्योंकि हम लोग आपके लिए हर दिन एक जेन्युइन और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लेके आते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। गाइस, पिछले वीडियो में मैं आप लोग को बताया था कि आप लोग कैसे prohosty डॉट कॉम से आप लोग कैसे .in और dot X Y Z domain को बहुत cheap price के अंदर बाय कर सकते हो और कैसे आप लोग फ्री में ले सकते हो। तो गाइस, अगर वो वीडियो नहीं देखी तो जाके चेकआउट कर सकते हो, वो वीडियो की लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगी और आई बटन पर भी वो वीडियो की लिंक आप लोग को मिल जाएगी। गाइस, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दूंगा कि कैसे आप लोग यहाँ से जो भी domain बाय करी होगी ना, उस domain को आप लोग कैसे blogger के साथ कनेक्ट करोगे। अभी चलते हैं, देखते हैं कैसे आप लोग आप लोग की blogger के साथ कनेक्ट कर सकते हो वो domain. तो सिंपल जिस blogger के साथ कनेक्ट करना चाहते हो पहले उस blogger को आप लोग ओपन करो, उसके बाद आप लोग आप लोग की जो ProHosty अकाउंट को पहले लॉगिन कर लो, तो साइन इन कर लो। तो जैसे यहाँ पे मैं साइन इन कर लेता हूँ पहले, तो सिंपल साइन इन करने के बाद हम लोग जो दूसरी स्टेप होगा उसे हम लोग करेंगे। ओके, ऑलरेडी मैं यहाँ पे साइन इन कर चुका हूँ। तो जैसे ही मैंने साइन इन कर चुका हूँ, मैं पिछले वीडियो के अंदर दिखाया था कि कैसे आप लोग बाय कर सकते हो .in domain को। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये हमारा domain रहा है। तो सिंपल यहाँ पे आप लोग को देखने को बेसिकली मिलेगी, ये सेटिंग के ऑप्शन देखने को बेसिकली मिल रहा है। अगर चाहो तो आप लोग domain के सेक्शन के थ्रू भी जा सकते हो, नहीं तो यहाँ पे मैनेज के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर सकते हो। तो गाइज, जैसे ही मैनेज के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगी name server, auto renew, add on, review more, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें देखने को बेसिकली मिल जाती है। तो सिंपल आप लोग को नेम सर्वर के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे ही नेम सर्वर के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट नेम सर्वर देखने को आप लोग को बेसिकली मिलेगी। बट आप लोग को क्या करना पड़ेगा, यूज कस्टम नेम सर्वर के ऊपर आप लोग को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो जैसे ही सिलेक्ट करोगे, यहाँ पे मैं आप लोग को ये जो चार यहाँ पे रहा ना, इससे मैं आप लोग को प्रोवाइड कर दूंगा। गाइस, यहाँ पे आप लोग को क्या करना पड़ेगा, सिंपल ये जो चार नेम सर्वर है ना, आप लोग को सिंपल यहाँ पे डाल देना पड़ेगा। ओके, अगर आप लोग के पास वर्डप्रेस है तो सिंपल यहाँ पे आप लोग को दो नेम सर्वर यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। बट यहाँ पे अगर blogger के साथ कनेक्ट करना चाहते हो तो सिंपल ये जो चार नेम सर्वर को आप लोग को यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। ओके, ये जो चार नेम सर्वर मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, जाके आप लोग उसे पेस्ट कर सकते हो। तो सिंपल उसके बाद आप लोग को क्या करना पड़ेगा, चेंज नेम सर्वर के ऊपर आप लोग को सिंपल क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे ही क्लिक करोगी ये सेव हो जाएगी, बट अभी आप लोग को और भी स्टेप फॉलो करना पड़ेगा। तो सिंपल यहाँ पे आप लोग देख सकते हो चेंज सेव्ड सक्सेसफुली हो चुकी है। तो अभी आप लोग को क्या करना पड़ेगा, सिंपल एडन की सेक्शन देखने को बेसिकली मिल रहा है, सिंपल उसके ऊपर क्लिक करोगी तो यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगी DNS host record management. Okay, ये जो येलो कलर की चीज़ें यहाँ पे आप लोग को बेसिकली देखने को मिलेगी ना, यहाँ पे मैनेज की ऑप्शन के ऊपर आप लोग को क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे ही मैनेज की ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगी, यहाँ पे ये जो चीज़ आ रही है ना, इसी के अंदर आप हमारे जो blogger के अंदर जो भी नेम सर्वर वगैरह मिलेगी ना, उसे हम लोग को ऐड करना पड़ेगा। अभी क्या करना पड़ेगा आप लोग को, सिंपल blogger के अंदर आना पड़ेगा। तो जैसे ही blogger के अंदर आ जाओगे ना, तो यहाँ पे आप लोग को सेटिंग के ऑप्शन देखने को बेसिकली मिल रहा है। सिंपल सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगी, जैसे ही सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगी, यहाँ पे आप लोग को थोड़ी सी नीचे देखने को मिलेगी कस्टम domain. ओके, सिंपल उसके ऊपर क्लिक करोगी, जैसे ही क्लिक करोगी यहाँ पे आप लोग को कुछ ऐड करना पड़ेगा। सिंपल पहले डब्ल्यू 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 डॉट ऐड करना पड़ेगा, उसके बाद आपकी domain नेम को यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। ये जरूरी होती है ये जो डब्ल्यू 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 डॉट को ऐड करना। ओके, तो जैसे ही ऐड करोगी यहाँ पे सेव की ऑप्शन देखने को बेसिकली मिल रहा है ना, उसके ऊपर क्लिक करोगी। जैसे ही क्लिक करोगी ना, यहाँ पे आप लोग को कुछ चीज़ें देखने को बेसिकली मिल रहा है। DNS सेटिंग की जो भी चीज़ें हैं ना, यहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा। ओके, तो सिंपल यहाँ पे आप लोग को सी नेम ऐड करना पड़ेगा, जो कि है डब्ल्यू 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 डॉट, ये जो चीज़ें हैं ना आप लोग पहले कॉपी करो। ओके, ये चीज़ को पहले आप लोग को कॉपी करना पड़ेगा। ओके, तो पहले यहाँ पे हम लोग चलते हैं होस्ट नेम डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। ओके, और एड्रेस के अंदर हम लोग सी नेम को ऐड करेंगे। ओके, और उसके बाद इसे हम लोग पेस्ट करेंगे। ओके, और यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सेव चेंज के ऊपर मैंने क्लिक करा। तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही सेव चेंज करोगे यहाँ पे दूसरा आपके सामने आ जाएगा। सिंपल आपको फिर से जाना पड़ेगा blogger के अंदर और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसको पहले कॉपी करना पड़ेगा। ओके, कॉपी करो और कॉपी करने के बाद फिर से आ जाना पड़ेगा यहाँ पे, अभी पेस्ट करो उसे और यहाँ पे फिर से सी नेम और फिर से blogger के अंदर जाना पड़ेगा। तो अभी आप लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो डेस्टिनेशन के अंदर डेस्टिनेशन यहाँ पे दिया गया है आप लोग को, इस चीज़ को सिंपल कॉपी करो और कॉपी करने के बाद ना आप लोग फिर से उसके अंदर आ जाना पड़ेगा। ये जो सी नेम यहाँ पे आप लोगों ने ऐड करा उसके बाद यहाँ पे एड्रेस के अंदर उसे पेस्ट करो और यहाँ पे करने के बाद सेव चेंज के ऊपर क्लिक करो। आप लोग जैसे ही सेव चेंज के ऊपर क्लिक करोगे ये सेव हो जाएगा। तो अभी आप लोग को जाना पड़ेगा blogger के अंदर, और जैसे ही blogger के अंदर जाओगे यहाँ पे आप लोग को सेव के ऑप्शन जो देखने को मिलेगा ना उसके ऊपर सिंपल क्लिक करो। तो अभी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये ऑलरेडी सेव हो चुकी है। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम लोगों ने ये दो नेम सर्वर को ऐड कर चुके हैं और उसके बाद यहाँ पे हमने इसे भी सेव कर चुके हैं। ओके, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो W W W dot Indian F S dot in यहाँ पे हमारा सेव ऑलरेडी हो चुकी है। तो जैसे ही यहाँ पे सेव हो जाती है तो अभी हम लोग देखते हैं हमारा जो व्यू ब्लॉग करते हैं, बट ये कुछ देर लगता है कि अपडेट होने में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये रहा हमारा जो नेम सर्वर जो कि हम लोगों ने अभी अभी ऐड करी हुई है। ओके, हमारा ऐड सक्सेसफुली हो चुकी है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्टेटस एक्टिव भी हो चुकी है। ओके, तो जैसे ही ये अपडेट हो जाएगा ना तब हम हमारी जो साइट को लाइव कर सकते हैं और हम लोग लाइव देख सकते हैं उसे। ओके, अभी लगभग पंद्रह मिनट हो चुकी है। अभी हम लोग देखते हैं हमारा जो ब्लॉग है, हमारा जो domain है ऑलरेडी कनेक्ट हो चुकी है या नहीं। तो सिंपल हम लोग क्या करेंगे ना, व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही मैंने व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक करा तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा जो domain है ऑलरेडी कनेक्ट हो चुकी है। तो सिंपल गाइज इस तरह से आप लोग आप लोग की जो ProHosty की जो domain को इजीली कनेक्ट कर सकते हो blogger के साथ। तो गाइज आशा करता हूँ आप लोग को ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करिए तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर देना, क्योंकि हम लोग आपके लिए हर दिन एक जेन्युइन और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लेके आते रहते हैं। गाइज अगर और भी कुछ इशू आ जाती है ना तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हो, हम लोग उसे रिजॉल्व करके आप लोग को दे देंगे। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।